नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आज न्यूज़ क्लिक की खास पेशकश में गणतंत्र दिवस पर आपके लिए लाए हैं यह स्पेशल इंटरव्यू। आखिर गणतंत्र किस समाज के लिए क्या मायने रखता है? हम सब जानते हैं कि गणतंत्र पर जो भव्य दिव्य आयोजन है वह हमारे माननीय प्रधानमंत्री के इर्द गिर्द घूमता हुआ दिखाई देता है। 2014 से यह परंपरा चली आ रही है, लेकिन इस गणतंत्र से देश का जो गण है, देश के जो नागरिक हैं और ख़ास तौर से वे नागरिक जो पूरे के पूरे तंत्र में हाशिए पे ढकेले गए हैं, उनके लिए जो आवाज़ें काम करती हैं, वे इस गणतंत्र को कैसे देखती हैं, उनके लिए क्या अहमियत है, इसके लिए हम बात करने पहुंचे सामाजिक कार्यकर्ता रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित bezwada wilson से, जो safai karamchari andolan पिछले 40 सालों से चला रहे हैं पूरे देश भर में मैला प्रथा के खात्मे के लिए, जो गैरकानूनी है, जिस पर संसद कानून पारित कर चुकी है, जिस पर देश की सुप्रीम अदालत फैसला सुना चुकी है, लेकिन वह प्रथा चल रही है और पिछले 250 से अधिक दिनों तक अभी अभियान ये चला रहे हैं सीवर और सेप्टिक टैंक में हत्याओं को रोकने के लिए। ये हत्याएं सफाई कर्मचारियों की होती है, ये हत्याएं हमारे भारतीय नागरिकों की होती है। आइए जानते हैं bezwada wilson, आपका न्यूज़ क्लिक में बहुत बहुत स्वागत है। किस तरह से आपके लिए गणतंत्र यानी क्या, तिहत्तरवां गणतंत्र है ये। हम 1950 से गणतंत्र दिवस मना रहे हैं, 2023 में हम बैठे हैं। यह गणतंत्र दिवस आपके लिए क्या मैसेज लेकर आता है, कैसे आप देखते हैं अपने गणतंत्र को?
पर्टिकुलरली ये गणतंत्र दिवस पे हम ऐसा सेलिब्रेट करने के एक मूड होते हैं लोग का, ये तो मुझे नहीं दिख जा रहा है। ये ज़्यादा से ज़्यादा एक सरकार वो लोग का उनका एक त्यौहार जैसा बन गया। क्यों है तो मेरा बचपन से मुझे याद है, ये आज़ादी का दिन होगा 15 अगस्त, 26 जनवरी, ये तो थोड़ा हमने इंतज़ार करते दिवाली जैसा, बट पता नहीं अभी क्या हुआ, जैसा हो गया। ये सरकार का एक त्यौहार है, वो कहे तो सारे लोग करना, नहीं तो ना करना, जैसा बन गया। ये फ़र्क तो मुझे बहुत क्लियरली दिख जा रहा है।
जी, आज ही के दिन 1950 में पूरे देश में कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ था, संविधान लागू हुआ था। हालांकि आज जब सरकारें बात करती हैं तब कॉन्स्टिट्यूशन को माइनस करके बात होती है, कॉन्स्टिट्यूशन को कोई याद भी नहीं करता। आज गणतंत्र और संविधान क्या संकट है, कहाँ है?
संकट का विषय से बात करने के पहले संविधान पे थोड़ा रेस्पेक्ट है, ये थोड़ा कम हो रहा है। हम संविधान से ज़्यादा एक व्यक्ति, व्यक्तिगत इंडिविजुअल का पूजा करना, ये थोड़ा गणतंत्र पे थोड़ा शामिल हो रहा है। सो संविधान पे क्या है, कोई इसका सुनना तैयार नहीं है, बात करना तैयार नहीं है। सरकार भी संविधान का पुकारना ये विषय से थोड़ा दूर चले गया। वो लोग अभी संविधान का कैसे बदल सकती, संविधान का लोग का एक संबंध है। We the people of India, we affirm, हमने बनाया संविधान, संविधान हमें बताया, हम मान के जा रहे हैं संविधान का हम लागू लेके जाएंगे। वहां से लोग हैं, वो लोग का थोड़ा दूर लेके चले गया। सो एक संबंध है संविधान का, लोग का एंड इंडियन रिपब्लिक का, ये तीनों का एक संकट स्थिति पे है आज का तारीख पे। ये गंभीर विषय है।
आपने कहा कि गंभीर विषय है। आप लंबे समय से कुछ मुद्दों पर काम कर रहे हैं, आपकी पूरी संस्था काम कर रही है। क्या आपको लगता है कि आपने एक बुनियादी जीत तो हासिल की, आ, कानून है देश का, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, महिला प्रथा के खात्मे के लिए फैसला है। आज जब हम बात कर रहे हैं भारत की जर्नी की, क्योंकि भारत एक आ, बात हो रही है कि विश्व गुरु हो चुका है, भारत की तमाम देशों में एक पूछ है, जिस तरह की बातें हो रही हैं, उसमें ये मुद्दे आपको कहाँ दिखाई देते हैं? क्या सरकार से आप कोई डायलॉग में है?
मेरे से डायलॉग नहीं है, डायलॉग संवाद है, इसका ये सरकार अभी विश्वास नहीं करते हैं। वो क्या सोचते हैं वो करना उनका आदत भी बन गया। और लोग का भी ये संविधान का साथी साथी लेके जाना, कैसे एक, एक मौसम होना चाहिए, सारे मिला के जाना, ये तो बिल्कुल नहीं है। दूसरा बात है,
लेकिन बहुमत है ना सरकार, सरकार तो जीत के आई है, तमाम जगहों पे जीत ही रहे हैं।
इलेक्शन पे जीतना, इलेक्शन पे हारना, ये अलग बात होते हैं। एक चीज होते हैं संविधान और रिपब्लिक, गणतंत्र हम कहते हैं, वह नागरिक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल बनते हैं। ना सॉवरेन सिटीजन हम कहते हैं।
सॉवरन।
So it is not just a sovereign country, हम कई बार ये विषय पे बात किया। We are the sovereign citizens of the एक रिपब्लिक। एक रिपब्लिक पे हमने सॉवरेन सिटीजन है, एक फीलिंग होते हैं, मैं क्या सोचेंगे ये, ये देश पे होते हैं। मेजॉरिटी ये सोचेंगे, ऐसा मेजॉरिटी का भावना, चिंतना, उनका दृष्टिकोण, ये सारे कोई ना कोई कब्जा करके आज का तारीख पे ऑपरेट करना रिमोट जैसा बन गया। सो कितने अशक्त, शक्तिहीन बन गया नागरिक ये देश पे। ये गणतंत्र दिवस पे इस पे सोचना बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा है, आप कहते हैं हम विश्व गुरु बनना। So Indians as the we the people, हमारा का दूसरा के हम लोग जाके कुछ बताना सिखाना ये नहीं है। India is in a very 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 matured country है। इंडिया का, हमारा देश का हमारा मैच्योरिटी है, दुनिया सारे सीख सकते। हम किसी का सबक सिखाना ये हमारा नहीं है, और हमारा का बहुत चीज पता है, हम सबका जाके सिखाना ये थोड़ा अजीब लगते हैं। और ये देश का एक भी है, हम दूसरा देश का विषय पे भी कई चीजों पे उनका चुनाव पे भी हमारा लोग जाके वहां उनका प्रचार करके यहां तक मतलब भी
मतलब आप बात कर रहे हैं मोदी जी जो ट्रंप का प्रचार करने गए अमेरिका,
प्रचार करने के लिए। सो उनका देश का उनका राजनीति अलग है, हमारा राजनीति अलग है। हम उनका मतलब एक देश का एक प्रधानी एक देश का नीति होते हैं। ये देश का प्रधानी दूसरा देश का कहीं जाके वहां प्रचार पे मतलब we have brought the whole country and everything to that level where it is in a local body election जैसा बन गया। देश मतलब ये अलग होते हैं, उनका देश पे कोई उनका चुनाव पे कौन जीतेंगे ये अलग बात है। थोड़ा कॉलोनियल कंट्रीज हैं और एक इंपेरियलिज्म है, साम्राज्यवाद देश है, वो लोग ने दूसरा देश पे ऑपरेट करना सोचते हैं।
साम्राज्यवादी देश।
India is not for that, we are not for that. हमने ये देश का नागरिक है, हमारा देश का हमारा चिंतना, हमारा लोग का हमारा समस्या क्या है, ये चिंता हमारा का बहुत important. We the people we have to understand our own country. So ये दिशा पे ये देश का लेके जाने के वजह कोई ना कोई बहुत पावरफुल बन जाते हैं, सारे नागरिक शक्तिहीन हो जाते हैं। सौ रुपया डीजल का और पेट्रोल का दाम बढ़ने के बावजूद भी सारे लोग चुपचाप बिठाने के हम सिखाए तो नागरिक का, there is something is going drastically wrong. ये गणतंत्र का दिवस पे हम लोग ने विचार करने के इंपॉर्टेंट चीज है।
जी, हम बात कर रहे हैं संविधान की भी। संविधान के दो तीन आर्टिकल्स के बारे में मैं आपसे जानना चाहूँगी। आर्टिकल 14, 17 और 21, आ, इनके बारे में बहुत कम बात होती है और जनता इन आर्टिकल्स को बहुत याद करती है। जो बराबरी से जुड़े हुए मामले हैं, जो जनता आर्टिकल 21 बोलता है कि सबको जीने का अधिकार है, 17 छुआछूत के बारे में बात करता है, बाकायदा लिखा हुआ है कि छुआछूत नहीं होनी चाहिए। लेकिन हमें दिखाई दे रहा है कि इतने सालों में छुआछूत बढ़ी है, इतने सालों में जातिगत उत्पीड़न बढ़ा है, इतने सालों में जो बराबरी वाला भाव है वह कम हुआ है। इसकी क्या वजह आपको लगती है?
ये कि सरकार ने पावर पे बैठने के बाद उन्हें सोच लिया हमारा का मेजॉरिटी मिल गए, हम कुछ भी कर सकते। सो संविधान पे क्या है, हम वो एक्सरसाइज करना चाहिए बताने के बाहर आए तो सरकार ने सोचते हैं हम सरकार का खिलाफ काम कर रहा है, मतलब सरकार ने संविधान का अनुसार नहीं चल रहा है, इसलिए सरकार का डर हो जाते हैं। हम संविधान पे कोई आर्टिकल का विषय सत्रह होगा, ट्वेंटी वन होगा, एनी आर्टिकल हमने लिए तो उनका अभिव्यक्ति का आज़ादी का विषय पे होगा, कई चीज़ों पे वो बहुत बहुत सारे बैन करो, इसका खत्म करो, सब चीज सब सो क्यों, क्यों है तो ये मेरा खिलाफ है तो वो बैन करो।
अभी फिल्म पर भी बैन है, बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री पर बैन है।
सब मतलब क्या है? सब कई चीजों हैं ये देश का अंदर, एक ट्रांसपेरेंसी, एक अकाउंटेबिलिटी हम कहते हैं। These are the absolute of the constitutional values. इसका हम खत्म करके हम सारे इवेंट्स, वन इवेंट का आफ्टर अनदर इवेंट, एंड मेरा नाम इस पे आना, हम ये पहले कितने बड़ा सड़क बना रहा है ये देश का अंदर, कितने लाइन्स चल रहा है, हमने चार घंटे के छह घंटे के सफर का चार घंटा बना के हम चलाना इस रास्ता सड़क नहीं है, खाने के नहीं है, भीख अभी इतने चल रहा है, गरीबी ऐसा है, भुक्कड़ भूख इतने हैं, ये विषय पे चर्चा नहीं है तो it is an against the constitution. Constitution article 21 जीने का मतलब क्या है? आप बिना खाना, बिना कपड़ा, बिना रहने के सही जगह आप ऐसा जीने, that is against the violation, abusing then actually the power. You have to see all these things for all the citizens. After so many years of the independence, क्यों अभी नहीं है? इसका सवाल नहीं पूछना। अगर सवाल पूछे तो वो सोचते उनका अगेंस्ट है, वो नहीं समझ रहा है। कोई सवाल आएगा सुधारने के लिए, क्यों तो सुधारना उनका जरूरी नहीं है। हम तैयार करके रख दिया, इसी का अनुसार ये देश का चलाना, हमारा का सारे प्लान हमारा हाथ पे है। ये completely against the constitution of India.
जी, आ, अभी मैं आपसे जानना चाहूँगी कि 250 से अधिक दिन हो गए आ, safai karamchari andolan को पूरे देश में stop killing us, हमें मारना बंद करो के नारे के साथ आ, आपके कार्यकर्ता देश के अलग-अलग हिस्सों में जा रहे हैं और सिर्फ एक ही मांग कर रहे हैं कि सीवर और सेप्टिक टैंक में जो मौतें हैं इन्हें ख़त्म किया जाए। इतने दिन का अनुभव क्या है, क्यों सड़क पर उतरना पड़ा जबकि देश का कानून आपके पास है, देश की संसद ने कानून पारित किया है जो बताता है कि गैर कानूनी है, देश की सबसे बड़ी अदालत आपके पक्ष में फैसला दे चुकी है, बोल चुकी है कि किसी को भी सीवर और सेप्टिक टैंक में उतरने की ज़रूरत नहीं है। सरकार नमस्ते कार्यक्रम जैसे चला रही है, स्वच्छ भारत पहले चलाया, फिर इतने दिन सड़क पर क्यों?
ये बड़ा चिंतनीय विषय है। ये सब लोग भी थोड़ा एक एटलीस्ट एक मिनट रुक के सोचना पड़ते हैं।
कोई एक ये देश का नागरिक का उनका खुद हाथ से महिला उठा के रोटी खाने के स्थिति पे अगर ये समय आज़ादी का पिचहत्तर साल के बाद नागरिक है तो हम इस पे इसका हमारा का कानून चाहिए। कानून कहना हमारा का इंसान दूसरा इंसान का मलमूत्र नहीं ढोना, ये बताने का हमारा का कानून का जरूरत अभी भी है। कानून का बेर कानून कानून का नहीं है तो भी हमारा का दिमाग के अंदर एटलीस्ट इतने तो बुद्धि होना चाहिए। देश का नागरिक का सिर्फ नहीं, देश का कोई भी पालन कर रहा है उनका दिमाग का अंदर होना कैसे हो सकते, क्यों ऐसा हो रहा है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार और झारखंड, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर की राज्यों पे आज का तारीख पे भी ड्राई लेट्रिन का साफ करने वाला अभी भी है, क्यों? नो, हम वो सुनना तैयार नहीं है। कभी हम लोग ने डिक्लेयर करना खत्म हो गया, ये बड़ा फंक्शन बनाना, क्यों बनाना फंक्शन? शर्म करना। पचहत्तर साल के बाद आज का तारीख पे खत्म हो रहा है, अगर खत्म हो गया तो भी वो नहीं हो रहा है। दूसरा बात है,
लेकिन संसद में सरकार ने कहा कि मैनुअल स्कैवेंजिंग से कोई डेथ नहीं हुआ है।
आप एक बात बताओ, ये संसद पे कोई ना मंत्री या ना प्रधानमंत्री कभी एक विषय का हाँ बोला, सारे चीज वो बोलते हैं नहीं है। रिपोर्ट पूछो वो नहीं है, रिकॉर्ड पूछो नहीं है, सेंसस का डेटा पूछो नहीं है, सफाई कर्मचारी का कभी सर्वे किया नहीं किया, नहीं है डेटा, नो डेटा। उनका एक आदत हो गया ना बोले के भी हम सर्वाइव कर सकते हैं। So they are testing the people. हम कितने भी क्रूर भी हो जाएगा फिर भी हम लोग सर्वाइव कर सकते। उनका एक अभी उनका मन पे आ गया। 2300 का ऊपर लोग ये देश का अंदर, गटर का अंदर और सीवर का नहीं तो मैनहोल का अंदर घुसा के मार डालने के बावजूद एक मंत्री अभी भी पार्लियामेंट पे आके जैसे कोई भी ये देश पे नहीं मरा बोलने के बाद कुछ नहीं होते, ये देश पे कुछ भी नहीं होते। कई पांच लोग दस लोग कोई एक रिलीजियस कोई चीज हो जाएगा, सबका ऐसा ऐसा उछल हो जाते, नहीं है तो स्टेटमेंट देना, भागना, विजिट करना, सारे चीज करते हैं। बट मोस्ट मार्जिनलाइज्ड ये कम्युनिटी का चीज है। 2300 लोग मरने के बाद भी प्रधानमंत्री से 8 साल से एक एक बयान आया, एक विषय बताया, बात किया, हम इसका रुकेंगे बताया, कब रुकेंगे भी ठीक है, ताकत नहीं है डिक्लेयर करो, इट्स ओके।
कुछ भी नहीं होते, चुपचाप आप क्या क्या बोलते हैं। मेरा एक ही है, रिपब्लिक डे का आपका एक ही संदेश अभी राष्ट्रपति ने अभी बोलने वाला होगा कल, वो समय वो पुकारना at least what the government has done a plan to actually eradicate the manual scavenging और स्टॉप द सीवेज डेथ. ये रुकावट कैसे करेंगे हम? एक ही चीज है, पैसा चाहिए, वो चाहिए, लोन चाहिए, ये नहीं है। हमें मारना बंद करो, इसका तो बता सकते, कब तक बंद करेंगे बता सकते। ये तो चीज सच्चा के भी नहीं आते हैं, कोई भी इस पे विषय नहीं है। अगर मंत्री गलत कर रहे हैं, प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं? What is the parliament is doing? अगर पार्लियामेंट पे भी आप झूठ बोले तो ये लोग कहां जाना फिर? मतलब अब क्या है, गणतंत्र का दिवस, आजादी का दिवस, सारे इवेंट बनाएंगे, दिवाली जैसा, संक्रांति जैसा, यही होते हैं। We must really take this as an serious matter. देश का प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति गणतंत्र दिवस पे एटलीस्ट बाबू राजेंद्र प्रसाद ने 1950 26 जनवरी का भाषण पे पहले बार ये वादा दिया, उसी समय दिया, एग्जैक्टली द सेम डे.
उस समय दिया।
आज हम लोग अभी पूछ रहे हैं सवाल, बताओ अभी और कितने साल इंतजार करना? आपको कौन अधिकार दिया हमें क्या ऐसा मारना? ताकत नहीं है। नेवी पे ये आ गया, हमारा ये चल रहा है, हमारा का शुक्र ग्रह जाएगा। अब शुक्र ग्रह चंद्र ग्रह जाना जरूरी नहीं है। आपका नागरिक का जान बचाने के लिए क्या योजना है बताओ। यही सच पे रिपब्लिक का एक इंपॉर्टेंट संदेश होगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और हमें लगता है कि दर्शकों को भी यह सवाल सरकार से पूछना, अपने चुने हुए प्रतिनिधियों से पूछना ज़रूरी है कि जब देश के पहले राष्ट्रपति ने पहले गणतंत्र दिवस पर यह संदेश भेजा था कि इस तरह की मौतें नहीं होनी चाहिए, इस प्रथा का ख़त्म होना ज़रूरी है, तब तिहत्तरवां गणतंत्र जब मना रहे हैं तब भी इस तरह का शोषण, जातिगत उत्पीड़न क्यों चल रहा है?